ये दोस्तों, welcome back to Hollywood पंचनामा आज बात करेंगे कुछ underrated action movies के बारे में चलिए शुरू करते हैं नमबर पाच पर है Shooter, जो कि 2007 में रिलीज हुआ था इस movie के lead role में है Mark Wahlberg और इस movie में दिखाया जाता है कि Mark Wahlberg जो कि एक US Marine के retired officer प्ले करते है जो कि sniper हुआ करते थे US Marine में, उनको hire किया जाता है US President का assassination रोकने के लिए अब वो जब assassination रोकने के लिए जाते हैं, उनको ही frame कर दिया जाता है कि वो US President को मारना चाते हैं अब कैसे वो अपने नाम पे ये बदनामी हटा सकते हैं, कैसे वो अपना सबकुछ दाओ पे लगा के वो अपने आपको बहुचाते हैं बाकी एजेंसियों से और कैसे अपने आपको बेगुना साबित करते हैं, ये movie में दिखाया गया है मुवी काफी अच्छा है, मुवी में बहुत अच्छा एक्शन आपको देखने को मिलता है और स्नाइपिंग भी देखने को मिलता है तो मुवी को देखना और मजा लेना मुवी का उसके बाद चौते नमबर पे है अपग्रेट, अपग्रेट 2018 में रिलीज हुआ एक साइंस फिक्शन आक्शन मुवी है जिसमें दिखाये जाता है कि फ्यूचर में जब टेक्नोलोजी बहुत ज़्यादा एडवांस हो जाता है इंसान के सरीड में कंप्यूटर चिप्स लगा के उनका एबिलिटी एन्हांस कर दिया जाता है और स्टोरी में एक बंदा और उसकी गर्फरेंड को एक गैंग स्टार पीटने के बाद उस लड़के में और जान नहीं रहता है उसके अंदर एक चीप प्लांट कर दिया जात में दिया जो मुवी आ है वहांग ध्राइव यह 2011 में रिल्जवा राययन ग्रासलिंग का एक बहुत इच्छा एक्षन मुवी जिसमें दिखाया जाता है कर रायन ग्रासलिंग एक चोटा मोटा स्टन ड्राइवर रहता है हॉलिवूड में और वह साइड बाइ साइड क्रिम मुवीग उसको एक डSure करने में फोर्स करता है और उस durum चलते सारा कुछ गर्मण हो जाता है अब सारे क्रिमिनल्स लोग और सब दुस्मन लोग उसके पीछे लगजाते हैं अब कैसे वह अपने आप को बचाता है और अपने चितने सारे रिस्तेदार और उसके चाहने वाले रहते सब को बचाते हैं वो इस movie में दिखाया गया है movie में action कूट कूट के बरा है और काफी खतरनाक action sequence और cinematography भी बहुत अच्छा है इस movie का आपको एक बार जरूर देखना चाहिए यह movie उसके बाद जो movie आता है वो है raid redemption यह 2011 में release हुआ एक बहुत ही अच्छा action movie में आता है इसमें दिखाये जाता है कि एक SWAT का टीम जाता है एक बहुत ही बड़े गैंस्टर को arrest करने के लिए और वो लोग एक building में जाके trap हो जाते हैं जहां पर रहते हैं बहुत सारे क्रिमिनल्स अब उन सब क्रिमिनल्स को कैसे वो मार के वो सबसे बड़ा गैंस्टर को पकड़ के लेकर आता है या तो मार गिराते हैं पूरा मुवी में दिखाया जाता है इस मुवी को देखने में बहुत ही जादा मज़ा आता है और इसका एक्षन देखने में तो फट के हाथ में आ जाता है तो इस मुवी को जरूर देखना और मज़ा लेना मुवी का उसके बाद आता है ड्रेट 2012 में रिलीज हुआ ये मुवी एक बहुत ही बढ़िया एक्षन मुवी है इसमें दिखाया जाता है कि फ्यूचर में जब पूरा युनाइटेट स्टेट्स का आवादी एक शहर में रहता है और उस शहर में फैल जाता है ड्रग्स का पवाब बहुत ही ज्यादा और वहां पर कानून चलाने वाले आदमी का नाम होता है जज जो कि जज, जुरी और आदमी होता है और इनमें से एक आदमी था ड्रेट जो कि जज, ड्रेट नाम से जाना जाता था जज ड्रेट अपने ही उसी सहर में एक ड्रग लॉड को पढ़करने के लिए एक bylding में जाते है कुछ उसके टीम के साथ और bylding में घुजते हैं उनको पता चलता है कि 2000 से मूवी काफी अच्छा है मूवी को एक बार जरूर देखना तो गाइज यह था पांच एक्शन मूवी जो की बहुत ही ज़ादा अंडरेटेड है आप चाहो तो एक बार देख सकते हो और देख के मुझे बताना इन पांचों में से कौन सा मूवी आपको सबसे अच्छा लगा और अगर वीडियो पसंद आये तो ज़रूर लाइक कर देना और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे थैंक यू वेरी मच बाई फोनाओ मिलते हैं अगले वीडियो में